दोस्तों राहूल गांदी ने सिद्धर मया को लिखा पत्र जैसा ही पत्र लिखा गया वैसे ही एचटी रिवन्ना को ग्रफ्तार कर लिया गया है दोस्तों बताएंगे कहां से जुड़ी वड़ी अपडेट सामने आ रही और क्या है पूरा मामला इसी के साथ में मोधी के थे ने बारि है पलटी और लोगों को मैनुप्लेट कराई दोस्तों सोचल मीडिया पर वीडियो शेयर करते हुए संधेश खाली के मामले को लेकर भारतीयंता पार्टी को बुरी तरीके से घेरा जारा इसी किस्साथ में करिया दोस्तों साथ कई बार के मेले कॉंग्रेस पार्टी में शामिल हो गए है एक करके चलेंगे लोग सब्सक्राइब से जुड़ी फटा पर सारी बड़ी अपडेट की तरफ लेकिन उससे पहले अगर आप फीन मांते हैं कि भारत के परिवर्टन चाहता है थो यस वीडियो को लाइक करके लावागा कर स चलते हैं अप्छे पहले और बड़ी अपड़ी की तपर चलते हैं चलते हैं सब्सक्राइब की सिकार हुई पीडिताओं को हर संभव मदद पहुचाने की अपील की है सिद्रमया को लिखे लेटर में करनाटका के सांसर रवना के कृतों की जमका निंदा की गई है दोस्तर कारवाई की मांग की गई है महिलाओं के साथ न्याए की अपील की गई है सिद्रमय को कहा गया है कि अन्रोद कता हूँ कि आप पीडिताओं को हर संभव सहायता पहुंचाए सिद्रमय ने इस पश्ट कर दिया है कि करनाट का सरकार महिलाओं के साथ एकदम मजबूती के साथ खड़ी है और पूरा नयाय सुनिश्चित किया जाएगा और जैसे ही राहूल कांधी ने लेटर लिखा दोस्तों इसका रिजल्ट आना भी शुरू हो गया है राहूल कांधी के लेटर लिखते ही अब इस पूरे मामले को लेकर एक बड़े नेता को हिरासत में लिया गया है आपको दादे कि ग्रफ्तारी से बचने के लिए करनाट का क प्रजल रिवन्ना का बाप है उसे ग्रफ्तार कर लिया गया है दोस्तों इसके साथ में और भी कठोर कारवाई की जाएगी सासाथ केम्ब्रीज युनिवर्सिटी से एंफिल है राहूल गांधी रहने के लिए नहीं है अपना माकान सोचल मीडिया पर राहूल गांधी के द मिलाकर 18 मामले दर्ज है कॉंग्रिस नेता ने हलफ नामे में अपने खिलाफ किसी भी अन्य आप राधिक मामले का जिक्र नहीं किया है आप लोग जानते हैं कि जादतर मामले मान हानी से जड़े हुए है आरसेस और बीजेपी के नेताओं को लेकर उनकी टिपनी के मामले प बताया है साइस भारती अंता पार्टी के नेताओं को सपने आएंगे क्योंकि Cambridge University से एंफिल करना इतना आसान नहीं है राहुल गांदी के एजुकेशन कौलिफिकेशन को लेकर सवाल खड़े करने वाले लोगों के बारे में आपकी क्या राए है दोस्तों लिखकर जरू बत प्रेंका गांदी ने करारा जवाब दिया उन्होंने कहा कि वो मेरे भाई को सहजादा बोलते हैं मैं उनको बताना चाहती हूँ ये सहजादे 4000 किलोमीटर का पैदल यातरा करते हैं कन्या कुमारी से कस्मीर तक आपकी समस्याए सुनते हैं लोगों की समस्याए सुनते हैं मे आना चाहिए कि कौन सहजादा देश के अंदर 4000 किलोमीटर वो भी पैदल चलता है यहीं ऐसा लग रहा है कि बिना अधार के कोई सी भी बात बीज़ेपी के नेता बोल लेते हैं और वापस भाग जाते हैं इस पर और भी जवाब देने को तयार नहीं होते प्रेंगा गांधी आगे कहा कि एक तरफ आपके सेंसा नरेंदर मोदी हैं महलों में रहते हैं आपने कभी टीवी पर उनका चेहरा देखा है एक दम साफ सुतरा सफेद कुरता एक भी दाग नहीं धूल नहीं एक बाल इधर से उधर नहीं होता वो कैसे समझ पाएंगे आपकी मज़ूरी आपक पूछे गए हैं दोस्तों प्रेंका गांधी जानती है कि किस तरीके से प्रोपोगेंडा वाली चीजों का करारा जवाब देना है राहूल गांधी को सहजादा कहे जाने को लेकर ये करारा जवाब प्रेंका गांधी की ओसे दिया जा रहा है सासर बदायू से पांच बार सा रहे सलीम शेरवानी ने कहा कि मैं सोच रहा था कि पांच बार के बाद अब यहां से कोई मेरा बेटा आगे रिस्ता बढ़ाएगा और बदायू के लोगों के साथ रिस्ता बना कर रखेगा इसके बाद उन्हों सलीम सेरवानी चुनाव लड़े थे उनको 51,000 वोट मिले तो और यह एक बड़ा करन्ड था इंडिया गरवंदन के प्रत्याशी के हार का लेकिन आप बड़ा समर्थन भी मिल रहा है तो माना जा सकता है कि यह सीट वापसी समाजवादी पार्टी के खाते में चली जाए कि पार्टी पार्टी जाए और एक दो साल पहले वापस से कॉंग्रेस पार्टी में तो रह सकता हूं लेकिन भार्टी एंता पार्टी की विचार धारा मेरे सुटेबल नहीं है मुझे अच्छा नहीं लगता कॉंग्रेस पार्टी की विचार धारा मेरे लिए है और इसके बाद वापस से कॉंग्रेस पार्टी छोड़कर बीजेपी में चले गए हैं दोस्तों खुल मिलाकर ऐसे नेता हो की क्रेडिबिलिटी नहीं होती जो एक पार्टी छोड़कर विक्रमादित्य सिंग की पतनी का मुझता उठाते वे कॉंग्रेस पार्टी ने निजी जीवन पर टिपनी किये जाने को लेकर आचार सहीता उलंगन बताया है उन्होंने केंद्रिय चुनाव आयोक से शिकायद की है बीजेपी उमिदार कंगना रनावत ने विक्रमादित् और उनकी पतनी का मामला अदालत में विचारा धीन है ऐसे मामलों में टिपड़ी करना अनूचित है इसके कानून पर नाम हो सकते हैं कॉंग्रेस ने कंगना के बयान से जुड़े कुछ वीडियो क्लिप इलेक्शन कमिशन आफ इंडिया को दिये हैं दोस्तों आप लोगों सुवेंदु अधिकारी और उनकी टीम ने महिलाओ के दिमाग को ब्रेन वोस किया है और संदेश खली के मामले को लेकर जवर्दस्ती फेक रेप के कंपलेंदर दर्ज कराने के लिए कहा हो और इसके बाद मामले को और ज़्यादा आगे बढ़ाया गया संदेश खली के मामल के नेता और सांसद को निसाने पर ले लिया है तियसवी सुरिया पर टिपड़ी करते हुए उन्होंने कहा कि वो सहजादे है पर लोगों जो भी राये हो लिखकर जुरू बताएका चलते हैं एक और बेड़ी खर की तरफ जहां पर इंडॉर में कई बार की सांसद रही और कई बार लोग सवाग पहुचकर स्पीकर बनी सुमित्रा महाजन ने एक बड़ा बयान दिया है उन्होंने न्यूस चैनल से बात करते वे दावा किया है कि मुझे कई सारे लोगों के फोन आ रहे है और जो वो बयान खुद दे रही है बीजेपी के वरिशनेता होकर की लोग उन्हें फोन करके कहरें कि वो नोटा का बटन दवाएंगे ये भारतियंता पार्टी के मत्रदेश की स्तिति को बता रहा है अगर आप भी मानते हैं दोस्तों कि एक तो वोटिंग परसेंटेज क के अंदर कॉंग्रेस पार्टी सरकार में मंत्री रह चुके योगनंद सास्तिरी ने फिर से घर वापसी की है योगनंद सास्तिरी ने फिर से घर वापसी की है योगनंद सास्तिरी ने फिर से घर वापसी की है योगनंद सास्तिरी ने फिर से घर वापसी की है योगनंद सास से अर्विंदर लवली को तगड़ा जटका दिया है आप लोगों की जो भी राय हो दोस्तों लिखका जुरू बताएगा चलते हैं एक और बड़ी अपडेट की तरफ जहां पर मोधी जी अगर 10 साल में कुछ किया होता तो अपनी कामियाबी पर चुनाव लड़ सकते थे लेक लाके को नेपाल ने अपना शियत्र बताने की कोशिस की है नेपाल ने एक नोट जारी किया है रुपईया एक साय का नोट यानी सोर पे का नोट जारी किया गया है इसमें भारत के कुछ इलाके शामिल किये गए हैं चावे लिपिया दूर हो काला पानी का इलाका हो जो भार तुलना में इस तरीके की अर्कते कर रहा है और भारत के इलागों पर अपना क्लेम कर रहा है दोस्तों आप लोगों की जो भी राय हो लिखका जो बताए क्योंकि यह मामला काफी गंभीर है नेपाल और भारत के संबंद हमेशा से अच्छे रहे हैं ऐसा कौन सा काम बीजेपी पटवारी पर पांस दिन में तीसरी F.I.R हुई है अब भिंड के उम्री थाना के अंदर केस दर्ज किया गया है बीजेपी प्रत्यासी पर बीजेपी से 60 गांट करने का उन्होंने आरोप लगाया था पटवारी पर पांस दिनों में 3 F.I.R की गई है 29 तारी को अली अंदर F.I.R. दर्ज किया गया है बस्पा के प्रत्याशी पर बीजेपी से सांट गाट के आरोप लगाये थे पूरे मंत्री पर कहा था इमर्ती देवी का रस खत्म हो गया है यानि इस तरीके के बयान पर अब S.C.S.T. अब सब्सक्राइब के प्रत्याशी पर बीजेपी ने खुद को पूरी दुनिया में सबसे धनवान पार्टी बना लिया है एक रिपोर्ट के मुताबिक इन्होंने 60,000 करोड रोबे खर्च किये हैं आपको मजबूत बनाने के लिए नहीं बल्कि अपनी पार्टी को मजबूत बनाने के लिए इन्होंने 60,000 करोड रोबे खर्च किये हैं बेसक BJP से समझाता किया है लेकिन जिस दिन घोसी की जनता के ऊपर आच आएगी उस दिन सबसे पहले मैं इस्तीफा दे दूँगा हम जो बात करते हैं वो करते हैं इसके बाद वहाँ अपने बेटे का जिक्र करते हुए बोले कहा दिली में जिसे लड़ना है वहाँ एक सेर का बच्चा है, सेर का बच्चा गीदर नहीं होगा, हमेशा शेर ही रहेगा, वहाँ PhD किये हुए है, जितने लोग लड़ रहे हैं, उनकी आउकाद नहीं है, यानि अपने बेटे की तारिफ करते हुए, अन्ने लोगों की आउकाद पूछ रहे हैं, घोसी लोग चुनाब में समाज़ादी पार्टी छोड़कर अपनी पार्टी उन्होंने बनाई सोसित वंचित पार्टी और अब वापस से ब्यारी कर रहे हैं, सौईविसाद मौरिया मायवत्ती से मुलाकाद कर सकते हैं, घरवापसी हो सकती हर आखरी चरन में, जिन सीटों पर चुनाब होने वाले हैं वहाँ पर किसी एक सीट से उनको मैदान में उतारा जा सकता है यह चर्चाए यह काफी तेज है दोस्तर सासा ललन सिंग जो जेडियू के नेता है और मुंगेर से प्रतियासी है पेक पब्लिक मीटिंग में लोगों को संभोधित करने क पहुचे थे उनसे लोगों ने पूछा कि पिछले 5 साल में आपने क्या काम किये हैं कोरोना काल में आप हमारे भीच दिखाई नहीं दिया वोट के लिए आ गए हैं मुंगेर लोगतवा सीट पर 13 तारीक वोट डाले जाएंगे दोस्तो और भारतियंता पार्टी के नेता अ लेकिन अपनी एक रैली को भी रोगना पड़ा लेकिन लोग कह रहे थे कि तेस्वी यादा वा फटना लोट जाएंगे और और भी रैली नहीं करेंगे लेकिन ऐसा नहीं हुआ जिस दिन उनको दढ़ हुआ उसके अगले दिनी बीते दिन उन्होंने लगबाग 5 सभाय की है अब आने वाले दिनों के अंदर टोटल मिला कर उनके 120 के आसपास और भी सभाय होने वाली है सारी विधान सभा में जा रहे हैं पार्डी के कारेकरताओं को एकजूट कर रहे हैं और सुलिशित कर रहे हैं कि उनको ज्यादा से ज्यादा वोट मिले इंडिया गडवंदन का जादे से जादा उम्यदार जीत कराएं ऐसे में 23 यादन शनिवार को सोचल मीडिया प्लेटफार्म पर कहा कि महिनों से अलट पलट वाली अथक सामाजी के राजनतिक यात्राएं चलती रही है आराम के अभाब में निरंतर यात्रा के करन दो हटे से कमर में हलका दर्द था ज जब देखता हूँ कैसे गरीब महिलाओ बहनों को महंगाई के कान दस्तोई चलाने में काफी पीडा का नुबब हो रहा है किसान भाईयों को सीचाई के साधर और फसल का उचित दाम नहीं मिलने तता संसाधनों के अभाब में रोजी रोटी के लिए लाखो सातियों को पला हर वर्ग को पीडा है क्योंकि उनके अधिकार उनका न्याय उन्हें नहीं मिल पा रहा है मैं इन सब के तकलीफ के आगे अपनी तकलीफ को कुछ नहीं समझता हूँ तो यस्वी यादव के पीठ में दर्द था दोस्तों और देखा गया था कि वो बड़ी मुस्किल से हेलिक पार्टी एंडिये गडबंदन की तैयारियों पर जोरदार पानी फेरने वाला है दोस्तों ससाथ फिल्हानमती नेद्रमोदी जब बिहार पहुंचे तो बिहार के दर्भंगा में उन्होंने सभा को संबोधित करते हुए पहली बार तीयस्वी यादव को सहजादा कहकर सहजादा दिल्ली में है वैसे ही एक सहजादा पटना में है एक सहजादे ने बचपन से पूरे देश को दूसरे सहजादे ने पूरे बिहार को अपनी जागीर समझ रखा है दरसल दोस्तों तेयस्वी यादव को लेकर इससे पहले नेद्रमोदी कोई टिपड़ी नहीं करत है लेकिन देश्वी यादव अगर सहजादे हैं दोस्तों तो पीठ में उनके दर्द हो रहा है और वो तावरतोर सभाय कर रहे हैं 120 का रेक्रम और करने वाले हैं जो अपने आपने एक तरीके का रिकॉर्ड होगा तो ऐसे में सवाल यह कि कौन सहजादा अपने घर से इतने तीखी गर्मी में जहाँ 45 डिग्री से जादर टेंपरेचर पहुंच जाता है वहाँ पर प्रचार कर रहे हैं लोगों से मुलाकात कर रहे हैं पाच बाच सभाय कर रहे हैं ऐसे में दोस्तों प्रधान मतरी मोदी को साय सहजादे को लेकर कन्फूजन हुई होगी सहजादा कह सकते हैं जो AC रूम में बैठ कर देश के खिलाडियों का भविस्ते तैय करता है आप लोग जानते हैं कौन वो व्यक्ति है जो देश का भविस्ते तैय कर रहा है देश के किर्केटरों का भविस्ते तैय करता है एक AC रूम में बैठ कर सासाथ दोस्तों महंगाई इतनी है क गरेलू बचत 47 साल में सबसे निचले स्तर पर पहुँच गई है लोगों की लायबिलेटी यानि लोगों के खर्चे लगातार बढ़ते जा रहे हैं गोल्ड लोन पांस साल में पांच गुना बढ़ गया है लोग परिवार के गहने मंगल सूत्र गिर्वी रख रहे हैं इसी मह बढ़ लिया जाएगा कॉंग्रेस पार्टी मंगल सूत्र का तो सम्मान करती है लडगियों के मेडल का भी सम्मान करती है लगबग हर परिक्षा में लड़कों से बहतर सावित होती है गान्दी नगर से जिताने के लिए बंपर वोटर से जितानेขेसरी से प्रशावाशन का दुरुफयोग कि लिए अलौक को प्रशान किया जारा जिन्होंने अमिसा के सामने नमांकन भरा है तो इस पर प्रेका गांदी ने कहा कि अमिसा के संसद्यों शेत्र में 16 परत्याश्यों को डरा धंका कर बैठा दिया गया है ग्रह मंत्री को किस बात का डर है यह सवाल जवाब भाजबा के लोगों को देना है सासाथ दोस्तों आमाधी पार्टी ने 40 स्टार परचारकों की लिस्ट जारी की है अर्विंद केजरिवाल पार्टी के नेता मनीज सिसोधिया और सतंद्र जैन का नाम भी एड़ किया गया है दिल्ली में स्टार परचारकों की लिस्ट जारी की गई है अर्विंद केजरिवाल मनीज सिसो दिया गिरफतारी से बाहर आएंगे इस तरीके की उमीद जताई जा रही है और जैसे कोट ने बयान दिया तो उसके बाद स्टार परचारकों के नाम में उनका भी नाम एड कर दिया गया है हो सकता है कोट की और से अगर जमाना दे दी गई तो सीथा स्टार पर चा के एक तरीके से ट्रीट कर रहे हैं हर जगा पराबर केंपेंग कर रहे है जाता से जैदा लोगों को जुटाने का प्रीयास करें सासत आखला में 2 करोड कैस जब्त किया गया चुनाबों के बीच इलेक्शन कमिशन अफ इंडिया ने जवरता सेक्शन लिया है दोस्तों इसी के साथ में प्रधान मंत्री मोधी दर्भंगा पहुंचे थे बिहार तो लोगों ने दर्भंगा एम्स डूणने के लिए जगा जगा जाकर देखा कि कहीं दर्भंगा एम फंड नहीं दिया जा रहा पैसे नहीं दिया जा रहा है दरसल दोस्तों ओडिसा के पूरी लोग सबास सीड से भारतियंता पार्टी के नेता सम्मित पात्रा मैदान में उत्रे हुए है उनके सामने एक बार फिर से चुनावती पेस करेंगे वरतमान सांसाथ बीजडी के ने पैसा जबत हो गया है फिर भी वह चैंपेन कर रहें तो पैसा कहा से आ रहा है ऐखिकतए है किपारटी इनडार अलवार